नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज आपका शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार से संबंधित दिन कैसा रहने वाला है। दोस्तों, आज आपके दो काम बनेंगे, लेकिन इन कामों को करने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है, कौन सा उपाय करना है, आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे आज के पंचांग के बारे में। आज दिनांक रहेगा 30 april 2023, मास रहेगा वैशाख, पक्ष रहेगा शुक्ल पक्ष, तिथि रहेगी दसवीं, सूर्य उत्तरायण में रहेगा, वसंत ऋतु रहेगी। दोस्तों, आज मघा नक्षत्र रहेगा, वृद्धि योग रहेगा और तैतिल कर्ण रहेगा। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ समय अभिजीत मुहूर्त रहेगा प्रातः ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक और अशुभ समय राहु काल का समय रहेगा प्रातः नौ बजकर दस मिनट से प्रातः दस बजकर पचास मिनट तक। दोस्तों, जानें आज आपका राशिफल कैसा रहेगा। दोस्तों, आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली है। नक्षत्र आपके लिए अत्यंत अनुकूल है। सकारात्मक विचार करने से आप सकारात्मक ऊर्जा पाएंगे, जिससे आप अपने मकसद तक पहुंच सकेंगे। जीवन साथी संग त्याग भावना खुशी देगी। यदि आप किसी परियोजना पर कार्य कर रहे हैं तो आप जिन बदलावों को लागू करने का इरादा कर रहे हैं, यह उनके लिए संभवतः सबसे अनुकूल समय नहीं है। गुस्सा त्याग करने से ही सकारात्मकता आएगी। आर्थिक सहायता में देरी हो सकती है। स्वास्थ्य सुधार होगा। दोस्तों, आज आप किसी ऐसे व्यक्ति को आकर्षित होंगे जो आपकी रुचियों और इच्छाओं तथा जुनूनों को साझा करेगा। यदि आपने किसी के साथ कुछ गलत किया तो हमेशा अपनी गलती मानकर माफ़ी मांगना ही बेहतर होगा। आज आपके पश्चाताप को समझा जाएगा और आपको माफ़ किया जाएगा। दोस्तों, आज आप जिन लोगों से मिलेंगे उनके लिए आप एक प्रेरणा होंगे। आपकी फुर्तीली ऊर्जा आपके चारों ओर प्रेम तथा सुंदरता उन्हें प्रोत्साहित करेगी। आज आप भाग्यशाली साबित हो सकते हैं, परंतु आज छोटे से काम के लिए भी आपको जोर लगाना होगा, परंतु या बहुत प्रयास करना होगा। दोस्तों, आपके इरादों से संबंधित पुस्तकों का संदर्भ लें। यह पुस्तकें आपकी यशस्वी योजना बनाने में मार्गदर्शन करेंगी। आप सामान्य तौर पर चुस्त और प्रबल रहेंगे, परंतु पिछले कुछ दिनों से आपकी व्यस्तता के कारण हो रही थकावट आपको सुस्त कर देगी। पर्याप्त आराम करें जिससे आप ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, जो आज ये आपके दो काम करने वा, बनने वाले हैं, इन कामों को करने से पहले आपको हनुमान जी के मंदिर में जाना है और वहाँ पर पूजा अर्चना करनी है। साथ में हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाना है, गरीबों को दान करना है, तभी आपके ये काम सिद्ध होंगे। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ दिशा रहेगी उत्तर, शुभ अंक रहेगा सात और भाग्यशाली रंग रहेगा नौ रंग। धन्यवाद।